मस्कार किसान भाईयों किर्सक मित्रा में आपका स्वागत है किसान भाईयों आज हम बात करने वाले हैं अगस्त महा में सब्जियों की खेती के बारे में तो शुरू करने से पहले आप किर्सक मित्रा चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली वीडियो की सूचना आपको सबसे पहले मिल सके इस वीडियो में बात करेंगे अगस्त महीने में बोई जाने वाली 6 ऐसी सबजियों के वारे में जो आप खेत के साथ साथ अपने घर पर भी उगा सकते हैं यह वीडियो इस्पेसली ऐसे लोगों के लिए है जो घर पर सबजियां उगाना चाहते हैं सबसे पहले बात करेंगे धनिया के बारे में किसान भाईयों धनिया की बुआई अगस्त महा में कर देनी चाहिए क्योंकि धनिया के बलबीज दिन के अंदर तयार हो जाता है और आने वाले महिनों में इसका रेट भी काफी अच्छा रहता है जिससे हमारे किसान भाई अच्छा मुनाफ़ा कमा सकते हैं और जो भाई धनिया को गर पर उगाना चाहते हैं उनके लिए यह सबसे आसान फसल है क्योंकि यह कम समय में तयार हो जाती है और आपके घर में चाहिए जितनी कम जगा भी हो तब भी आप दनिया को गमले में भी उगा सकते हैं हमारी दूसरी फसल है टमाटर किसान भाई और टमाटर की बुवाई भी अगस्त महा में की जाती है इस समय टमाटर उगाने पर आने वाले कुछ महीनों में इसके अच्छे रेट मिलते हैं टमाटर को आप खेत में और घर पर दोनों जगा पर उगा सकते हैं तीसरे नमबर की सब्जी आती है मिर्च, अगस्ट में मिर्च लगा देनी चाहिए क्योंकि आगे आने वाले तो हारो के समय में इसका रेट सो रूपे किलो तक पहुँच जाता है, मिर्च भी खेत में उगने के साथ साथ घर पर भी वगाई जा सकती है. चोथी सब्जी है करेला, इसकी बुगाई भी अगस्ट में कर देनी चाहिए क्योंकि करेले के लिए गर्मी वैवर्सा दोनों मौसम अनुकूल है, करेले के बीज 5-7 दिन में अंगूरित हो जाते हैं, करेला लगबग 55 दिन बाद तुड़ा योग्य हो जाता है, करेला खेत के साथ-साथ घर पर गंबले में भी उगाया जा सकता है, पाचवी सब्जी है परवल, परवल में बिटामीन, कार्बोइडरेट तदा प्रोटीन अधिक मातरा में पाया जाता है, किसान भाईयो इसकी बुगाई अगस्ट में करनी चाहिए, यह एक कद्दू वर्गिय सब्ज इसकी बेल फैलती है, इसका रेट 80-100 रुपे किलो तक रहता है, इसको आप खेत में बुगाई के साथ-साथ घर पर भी उगा सकते हैं, छे नंबर की सब्जी है बेंगन, किसान भाईयो बेंगन की रोपाई अगस्ट में हो जानी चाहिए, जब बेंगन के पोधे पर कम से क चार पत्या आ जाए तब इसकी रोपाई करनी चाहिए, इस समय बेंगन की खेती करने से आने वाले महीनों में बेंगन का रेट 48-50 रुपी किलो तक पहुच जाता है, इसको भी आप खेत के साथ-साथ घर पर भी उगा सकते हैं, और इस वीडियो में हमने जितनी भी सब्ज कमित्रा चैनल के साथ बनी रहें, जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, वो किर्प्या चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे आने वाली वीडियो की सूचना आपको सबसे पहले मिल सकें, धन्यबाद